लल्ला की दे तो दमक रही है तो क्या मुझसे बात भी जेही कर रही हो है जे मुझसे बात कर रही हो है अरे क्या कर रही हो सबको मत बताओ पूर्णा ये केवल हम दोनों का रहसे है मेरा और तुम्हारा ध्यान से देखो पूर्णा पहचालो मुझे दादिमा दादिमा देखो ये सब देवता है ना हाँ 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 सारे देवता पता रहे है सारे तेरी सश्टी पूजा के लिए आये है तो इस पूह कारत है क्य तू सच्ची में पूर्णा मेरे रहसे को गोपनीय रखना हैतु में किस अधर सच्ची में यह सच्ची में क्या मोसी हाँ हाँ पूर्णा मोसी क्या हूऊ हुँ कोई जिन्ता की बात तो नाया ना चिंता किस बात की जब सुहम नारायन ही नहीं पूना माया को पता नहीं चलना चाहिए कि मैं श्री विष्णु का अफ़तार हूं क्या हूँ मौसी कहना क्या चाहती हो आप जे बात करो है आपसे और जी सभी देवी देवता पधारे हैं जी सब का क्या मतलब हां तुम्हें मेरी भक्ति की सोगंध है पूर्णा मैया या शोदा के लिए मुझे बस नंद लाला ही रहने दो चुप क्यों हो गई मौसी बताओ ना अवस्या ही कोई बिसेश बात है जो आप बताना रहें हां बताओ मौसी क्या हूँ ना कुछ बिसेश नहीं है शोदा चनपर के लिए ऐसा लगा कि इसकी दे में तिव्य तेज है यह मुझसे कुछ कहना चातो है यह आखे बूरी हो गई है यह सुदा नजने क्या देखती है क्या समझती है धन्यवाद पूर्णा सच का हूँ तो कभी-कभी मुझे भी ऐसा ही लगतो है मौसी अवसे ही तेरे लल्ला पर बगवान स्री नारा इनकी बिसेश कृपा है तब ही तो शायद मुझे लगा कि सारे देवता यही कही आसपास है मैं प्रभु भक्ती में लीन हो गई थी कि समझ ही नहीं आया कि सच क्या है और ब्रह्म क्या है आप पुन्या आत्मा है मासी आपकी जे गूड बाते मेरे पलने तो ना पड़ती पर इत्ता जानतो हूँ के छी नारायन की हम पर कृपा का साक साथ स्वरूप है जे लल्ला किन्तु अब मैं सब समझ गई हूँ इस बालक के रूप में स्वयम नारायन ने अवतार लिया है तो अवस्य ही उद्देश्य कचुबिसेस ही है तो इस उद्देश्य से आप मेरे पास आये हैं माहराद आप चाहते हैं मैं आपके जीवन पर छाय इस ग्रहन को राहू बनके निगल जाओं आँ किन्तु वो विश्णव शिशू के रूप में कहीं छुपा हुआ है इसलिए पिछले दस दिनों में जितने भी बालकूने जन्म लिया है उन्स सब का पत्थ करना होगा ये सब मैं आपके लिए क्यों करूँ तेरे लिए नहीं अपने लिए करो जितने अधिक शिशूओं को तुम ढूंड पाओगी उतने अधिक शिशूओं को मार पाओगी देखा मदुमंगल लगभग सभी देवता है थे यहां बस एक उन्हें छोड़कर पता नहीं कहां रह गए वो हाँ, तो यहां है दो एहां हाँ क्या हुआ, आप रुख्यों गए, शनीदेव? आईए ना, शनीदेव नहीं, नहीं, ये उचित नहीं है हिदर जाकर, जब तक प्रभूश्री नाराण को जी भरकर देख नहीं लेता तब तक मुझे शान्ती नहीं मिलेगे किन्तो यदि मैंने उन्हें देख लिया तो मेरी उवक्र द्रश्टी उन पर पढ़ जाएगी कल पना करो छोटे छोटे नवजात शिशूं के कोमल दन तुमारे लिए स्वादिष्ट आनंद दायकार जिसे मेरा अंत करना था अब ये बनेगी उसका काल आये ना शानी देव कपसे प्रतीक्षा कर रहा हूं आपकी प्रभू पर अपनी वक्र द्रश्टी ठाल उनके लिए किसी भी संकट को जन नहीं दे सकता मैं वो अभी बाल सरूप में है यदि कोई विप्दा आ गई तो नहीं नहीं मुझे उनके दर्शन किये बिना ही लोटना होगा नन्ने नील मनी के दर्शन करके मन्त रप्त हो गए सच कह रो भाई उसकी मुस्कुराहरत इतनी मनोहरती कि जित्ता भी वर्डन करो कमी पड़ोगो आखे देखी ऐसा आकरसन है कि देखते देखते चार पहर बीत जाए फिर भी मन्ना भरेगो प्रभो के द्वार तका कर बिना दर्शन के वापस कैसे चाओ जो साधारण मानवों को साहज ही प्राप्त है वो मेरे लिए इतना घठिं क्यों है नहीं मेरी वक्र द्रिष्टी के गारण आप पर कोई आपता है यह मैं सहन नहीं कर बाऊंगा मुझे शमा कीजेगा नारायण यह मैं यह शोदा अभी निकल ते आचार isolating लल्ला ल्ला आज़ो ल्ला गोदी मेरे आचा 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 शंद्धा आब किस्तूरी देगा स्टूरी मासी के पहस आविगो ने उपनime किस्तूरी स्थाहिः oxymoutry सांथ हो जाओ सब सब्स dualism सांथ amigo जिजी जिजी गहर ना जानो है? हाँ? जिजी जानो है? तुम सब के कारण मेरे और मेरे लल्ला को तनिग मी समयना मिलतो है साथ में अतिती भी चले गए अब तो जाओ सब जिजी तको होत रहा है जो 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 आजा गोदी में आएगा अरे मुझे देखा है मुझे को तुम सब के कान में बात ना जा रही मेरी हाँ अब इसे खिलाते रोगे तो मेरे लल्ला का पेट दुखने लगेगो बस करो सब चुनो ऐसे मधुर किलकारियां भारेंगे तो मैं स्वयम को कैसी रोख पाऊंगा प्रभू? परिसान कर दो है ना लल्ला बहुत ठको है ना हाँ अब कोई परिसान ना करेगो सब गय अब तू भी सोज जैसे रोणी जीजी सुलाती है ना तिरे बड़े बईया को वैसे ही सुलाओंगी तुझे यह हुई ना बात मैया बहुत आनंदा रहा है पर मैं आखें बंद करू भी तो कैसे शनी देव कितने व्याकुल है मेरे दर्शन के लिए जे क्या है अललला मैं तुझे सुलाने के लिए जुला रहे हूं और तू एक आखे न चारो है कहां देख रहो है ललला कौन है महां कौन है कहां देख रहो है ओ महाराज आप कौन और आप यहां क्या कर रहे हो मैं यह आपका ललला अच्छा ललला को देखने आयो अरे तू इतनी देर क्यों कर दी जब सब आये थे तब क्यों ना आया आपको पहले कभी गोकुल में देखो ना है कहां से हो आप और सबसे पहलो तो अपना नाम बता सच्ची सच्ची बोलो मैं शनी शनी देव अच्छा सनी देव मैं चंडी माता मैं आप एक तो चोरी चोरी ज़रोकी से जाक रहो थे उपर से स्वयम को सनी देव बता रहे हो है? क्या समझते हो? तुम देवता के रूप में स्वांग रचाओगे और मैं तुम्हें सच्ची को देवता मान लोंगी संपूर जगत मझे शनी देव के नाम से जानता है मैया मैं सत्य कह रहा हूँ सत्य कहने वाले ऐसे द्रिस्टी ना चुराते आखों में आखें डाल के बात करते हैं आपको कैसे समझाओं? मैं चाह कर भी आपके नेत्रों में नहीं देख सकता अपने वक्र द्रिष्टी से श्री हारी के मैया का आहित कैसे कर सकता हूँ मैं अच्छा, पहचान का छल सिद्ध हो गओ, तो मौन हो गए इससे पहले कि नंद महराज को पता चल चलो, जाओ यहां से अब पसे एक बार अपने लिल्ला के दर्शन करातों मैया फिर चला जाओंगा, मैं सत्त कह रहा हूँ कि मैं शनी देव हूँ जदी जे सच बोल रहो होता, तो मैं आवस्या इससे लल्ला से मिलवा देती गिन्तु जे तो जूट पे जूट बोले जा रहो है अब तो इसे गोकुल का खटा मठा करके ना पिलाओ, तो मेरा भी नाम जसोदान महराज, जदी आप सच्ची मिसानी दे दे फिर तो मैं अपने लल्ला के दर्सन बिल्कुल ना करवाऊंगी किन्तु क्यों महिया भूलगा, आपकी ही दृष्टी के कारण महिया पारवती के लल्ला का सीस कटगो था फिर हमारे डमरू धारी भोले बंडारी ने हाथी का सीस लगा के उनके प्रान बचाओ और अच्छे वले आमारे गनेश जी तो जानर बनगा वो भगवान है उनके लिए जिस सब करना संभव था किन्तु मैं तो साधारन मैया हूं माराज जदी आपने मेरे लल्ला को देख लो और उन्हें आपके वाक्रद्रस्टी लग गाओ तो नाना आप ही बताओ ऐसे कैसे देखने दू आपको अपने लल्ला को है सनी देव अब आप छमा करो मुझे मैं अपनी द्रस्टी केवल छो दिन का है मेरा लल्ला और जिद दिन प्रति दिन के उत्सव से बहुत ठगव है उसे सोने दो माहराज लो कर लो बात मैं तो जाग रहा हूं मैया मिलने दो ना शनी देव को मेरा भी बहुत मन है उनके दर्शन करने का चैराम जी की ऐसे धोंग्यों से जित्ता बच के रह लल्ला उत्ता ही अच्छा हाँ वैसे तो जे सच्ची के भी सनी देव होते ना तो भी ना मिलने देती मैं तुझे लल्ला अरे सवांग जूटा हो सकतो है तिम तो सनी देव की वक्रदिस्ती तो सच्ची होती है हाँ? आँ नहीं तो यह क्या किया मैया कितना दुख हुआ होगा शनी देव को मैं तो आप ही का सेवक हूँ किवल आपके आदेश पर म्याए करता हूँ और केवल पापियों को दंड देता हूँ जिसका जैसा कर्म उसका वैसा दंड तो फिर सभी मझे क्रूर क्यों समझते हैं क्यों भैभीत होते हैं मेरी चाया तक से देवी देवता रिशी मुनी नर नारी कंधर्व यक्ष किन्नर सभी को आपके दर्शन प्राप्त हुए तो फिर ये स्वभाग्य मुझसे क्यों छीन लिया गया क्यों ये तो न्याय नहीं है नाप्रभू उसकी मुश्कुराहरत इतनी मनोहर थी कि जित्ता भी वड़न करो कम ही पड़ोगो आखे देखी ऐसा आकरसण है कि देखते देखते चार पहर बीत जाएं फिर भी मनना भरेगो सबाब के सुरूप की कितनी प्रशंसा कर रहे थे प्रभू कह रहे थे आपके आखे आपके मुस्कुराहट आपका संपोर्ण रूप सरूप सब कुछ कितना सुन्दर है आपके चेहरे पर दिव्य आभा अद्बुत देज तो आपने मुझे किस दोश का धंड दिया है प्रभू क्यों मुझे अपनी छाया से वंचित रखा है पोक लग रही है लल्ला को कि ठंड लग रही है बहुत थकान होगा उना लल्ला पीडा तो हो रही है मुझे पर थकान से नहीं शनी देव के कश्ट से कथा रूप की बाल प्रभू के सुन के मन हरशे द्वार गए पर मिलना पाए ये तड़ पे और तरसे रोम रोम है पीडा में व्यथित है न्याए पती किस विधी दर्शन करू हरी के ये सोचे देव शनी न्याए के देवता के साथ अन्याए नहीं होगा शनी देव आपको मेरे दर्शन अवश्य मिलेंगे खंडे जोके से नीनना आरी लल्ला को हाँ मैं अभी सारे ज़रों के बंद कर देती हूँ ठीक है थिर माईया तुझे लोरी का के सुलाएगी तो बहुत अच्छे से सोईगो मेरा लल्ला अभी आई माईया हाँ? अपके संकेत की पृतिक्षा है प्रभू एक बार आदेश कर दीचे की मेरे भागे में आपके शुक दर्शन है ही नहीं मैं चुक चाप यहां से चला चाहूँगा क्या मैं इतना भी योग्ये नहीं प्रभू? कि आप मुझे संकेत दें? संकेत की अभाव में ही संदेश चिपा है आपके धर्शन करनी के इक्षा मेरी कभी पूरी नहीं होगी इसका अर्थ है कि मुझे ये हट छोड़कर लौट जाना चाहिए लौट जाना चाहिए प्रभू लौट जाना चाहिए बिना मिले ही जा रहे है शनी देश अवशे ही ये मेरा प्रम होगा लो कर लो बात दर्शन देने में स्वयम आया हूँ तो आप मेरी पुकार अंसुनी करके जा रहे हैं प्रभू आपके धर्शनों के लिए कितना व्याकुल हूँ मैं सामने कोकिला है लेकिन स्वयर मुझे आपका सुनाई दे रहा ऐसा इसलिए शनी देव क्योंकि ये कोकिला मार्ध्यम है मुझे आपसे मिलाने में सहायक है ये कोकिला प्रभू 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 मैं धन्य हो गया संपूर जगत आपके धर्शन लेने आया खिंतु आप मुझे धर्शन देने चले आये प्रभू आपने सच्चे हृदे से स्मरण किया था फिर कैसे ना आता मैं जब भग इश्वर को पूरी सच्चाई से पुकारता है तो उसकी पुकार बड़ी से बड़ी तपस्या से भी बड़ी होती है मेरी तपस्या का फल इतने वड़े वर्धान के रूप में मिलेगा इसके कल्पना भी नहीं की थी मैंने आपने अपनी तपस्या से इस थान को पवित्र कर दिया है शनी देव आज से जो भी मुझे हिरिदे में धारण कर यहां आएगा उसे मेरी कृपा अवश्य प्राप्त होगी तो फिर प्रभू मेरा एक अंश यहां सदेव निवास करेगा इसलिए आज से यह स्थान को किलावन के रूप में जाना जाएगा और मेरी वक्र द्रस्टी से प्रभावित होकर जो व्यक्ति यहां पर आकर आपकी भक्ति करेगा वो विनाशकारी प्रभाव से पूरी तरह मुक्त हो जाएगा प्रभाव और दो आपकी